हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव से नमस्कार। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने नोटिस करी तो मैंने लगा कि आपके साथ शेयर करनी चाहिए और ये अच्छी चीज़ तो हमेशा शेयर करो, उसमें पॉजिटिविटी आती है। तो कुछ एक्टर्स होते हैं वो बोलते हैं यार हमें तो कभी एक्टर ही नहीं बनना था। कुछ एक्टर्स होते हैं वो बोलते हैं कि यार हम तो बहुत ही बढ़िया एक्टर है, मेरे से बढ़िया कोई नहीं था। और कुछ एक्टर्स होते हैं वो ये बोलते हैं कि आ, मेरे को जनता ने बड़ा बना दिया और जनता की वजह से मैं ऊपर चला गया। तो अभी रिसेंटली मैंने बहुत से ऐसे आर्टिस्ट को देखा जो इधर उधर की बातें करते हैं, बट कुछ गिने चुने ऐसे भी लोग हैं जो बोलते हैं कि जनता ने बनाया मुझे, और वो बहुत सीरियस हैं इस टॉपिक को लेके, और ये रिपीट जोन के अंदर चलता चला जाता है। और जो बंदा रिपीट जोन में सेम ही बात बोलता रहता है तो आप समझ सकते हैं कि उसके दिल से निकल रही हैं चीज़ें कहीं ना कहीं, और ये सोच इस तरीके की है। और अगर जनता को आप आगे रखोगे तो गलतियाँ शायद थोड़ी सी कम होती हैं। Case in example Shah Rukh Khan, जैसा आप उनको पसंद करना चाहते थे वैसा पसंद हो नहीं रहा था चार साल पहले तक, और फिर अचानक से एक ट्रांसफॉर्मेशन हुआ जैसा लोगों को चाहिए था, और फिर सुपर डुपर हिट। बट बात ये नहीं है, बात ये है कि Dunki का मीट एंड ग्रीट हुआ, और हर एक मूवी का मीट एंड ग्रीट होता ही है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और मीट एंड ग्रीट के अंदर यूजली क्या होता है, कॉन्टेस्ट वगैरह चलते हैं, फिर नॉर्मल जनता जनार्दन को मौके मिलते हैं कि वो जाके Shah Rukh Khan से या किसी भी स्टार से हेलो हाय करें, और फिर स्टार कोई स्पीच देता है, कोई नहीं देता, कोई बैठा रहता है। तो Shah Rukh Khan की एक आदत है कि वो स्पीच ज़रूर देता है। तो वो जो स्पीच जो थी वो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगी, तो मुझे लगा कि मुझे आपके साथ शेयर करनी चाहिए। इतनी सारी बातें हुई, लोग आए, इमोशनल हुए, हक किया, कोई भी किसी अपने स्टार को बहुत बड़ा मानता है और उसको देखने को मिल जाए तो फिर मैंने देखा है कि लोग थोड़े से इमोशनल हो जाते हैं। तो बात ये थी कि उसने बोला कि भाई इतने टाइम से ये मूवीज़ इतनी ज़्यादा नहीं चल रही थी मेरी, और मेरा कॉन्फिडेंस लो था, और लो कॉन्फिडेंस के बाद आप लोगों ने ये मूवीज़ हिट कराई, और इसमें मुझे ये लगने लग गया कि मेरे को मूवीज़ से भी ज़्यादा मेरा मैं पसंद हूँ। तो मैंने कहा ये तो बड़ा एरोगेंट सा क्वेश्चन का आंसर आ गया ये कि मेरे मैं ज़्यादा बड़ा हो गया मूवीज़ से। बट मुझे उसकी भावना समझ में आई। उसकी भावना ये थी कि उसका सेंटेंस तो पूरा कंप्लीट हुआ, और वो ये हुआ कि आ, लोगों ने मुझे इतना मन में बसा लिया कि उन्होंने बोला कि यार जल्दी जल्दी आया करो, तीन चार महीने के अंदर आया करो, ऐसा नहीं है कि चार चार साल की वेट हो। तो फिर जो भी मूवी आई उसके ऊपर लोग बस टूट पड़े, और अलग कॉन्सेप्ट जो मैंने अभी तक किया था उससे अलग करने की वजह से वो मूवीज़ भी हिट हो गई। तो he was very humble and he said कि यार मेरे को जनता जनार्दन ने वापस लेके आए हैं, और इससे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ जाती है जनता जनार्दन को uh, और बड़ा कुछ काम करके दिखाने का। और ये सेम चीज़ जब Indian of the year award मिला था, फिर उसके बाद बीच में एक और अवार्ड मिला था, उसके अंदर भी सेम बात ही रिपीट हुई थी। और आप जितने भी कॉन्वर्सेशन सुन लो आज के डेट में Rohit Shetty के, आ, कैसी मूवी है इस लास्ट वो उन्नीस बीस बनाई, जो भी है वो बात अलग है, लेकिन सक्सेसफुल डायरेक्टर है।
उसका भी ये होता है कि मैं कैसे सक्सेसफुल हुआ, टीम ने बनाया या फिर जनता जनार्दन ने बनाया, टीम ने बनाया, जनता जनार्दन ने बनाया, Rohit Shetty एंड टीम। तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा हम्बल बिहेवियर लगा। बहुत से एक्टर्स जब लोनली हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं, वो अपने ऊपर कुछ ले नहीं पाते हैं, वो अभी भी अपने को स्टार समझ रहे होते हैं। और उसमें एक एक्टर आके बोलता है कि हाँ मैं शराबी भी बन गया, ये हो गया, वो हो गया, आ, मेरे को पब्लिक जैसा प्यार करती थी पहले वैसा मैं दिखना भी बंद हो गया, मोटा हो गया, अजीब सी दाढ़ी वाड़ी बढ़ा बढ़ा ली मैंने, ये सब हो गया, लेकिन फिर मैंने मेहनत करी ताकि मैं पब्लिक की नज़र में उठ सकूँ और फिर पब्लिक ने मुझे बना दिया। और हर बारी हर इंटरव्यू में लगातार thanks to the fans, thanks to the fans मैंने Bobby Deol के नाम से के मुंह से सुना है। तो ये बहुत अच्छी बात है। अब ये भूले ना भाई, ये सब जो सिलसिला है कि फैंस ने बनाया, क्योंकि फैंस फिर छीन भी लेते हैं, ये सब चलता रहे। और फिर मैंने Salman khan से भी ये चीज़ें बहुत बारी सुनी है। आपने नोटिस नहीं किया होगा, वो कई बार तो यहाँ तक बोल जाता है कि भाई देखो मैं तो मूवीज़ बनाता ही नहीं क्रिटिक्स के लिए, मैं तो बनाता हूँ अपने फैंस के लिए। तो जो फैंस मुझे जिस तरीके से समझते हैं मैं उन्हीं के लिए बनाता हूँ। Now of lately जिस ट्रेंड पे वो चलते थे इवॉल्व नहीं हुआ, इस वजह से थोड़ी सी मूवी उन्नीस बीस चल रही है, बट थॉट प्रोसेस बहुत क्लियर है कि मेरे को किसी कोमल नाहटा तरन आदर्श को नहीं इम्प्रेस करना है, मुझे सिर्फ अपने जो जनता मुझे प्यार करती है जिस वजह से करती है उसी तरीके की मुझे फिल्म डिलीवर करनी है। तो ये जो माइंडसेट है कुछ लोगों का कि सिर्फ पब्लिक फर्स्ट जैसे वो आपको चाहते हैं, ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है। ऐसे और भी स्टार्स होंगे और जिनको आपने नोटिस किया कि जो हर कॉन्वर्सेशन में लगातार कंसिस्टेंटली पब्लिक को पहले रखते हैं, वो कौन-कौन है कमेंट करके बताओ, और वो क्या इंस्टेंस था जो आपके दिल को छुआ कमेंट करके बताओ। Bye bye.